आपने सोनी टीवी का फेमस शो सी आईडी तो जरूर देखा होगा फिर तो आप को इंस्पेक्टर फ्रेडी का भी किरदार याद होगा जो बाद-बाद पर अपनी मजाकिया बातों और हरकतों से सभी को खूब हसाया करते थे इस किरदार को निभाने वाले अभिनेता ने बह आप जानते हैं पर क्या आप इनकी रियल लाइफ पत्नी और इनके बच्चों के बारे में जानते हैं कि वो कौन है क्या करते हैं और कैसे दिखते हैं तो डियर सब्सक्राइबर्स आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको CID में इंस्पेक्टर फ्रेडी का किरदार निभाने वाले अभिनेता का असली नाम दिनेश वडनीज है जिनका जन्म 5 नवंबर 1986 को मुंबई में हुआ था इसलिए इनकी सारी पढ़ाई भी वहीं से हुई है अगर बात करें इनकी स्ट्रगलिंग करियर की तो इन्होंने कॉलेज के दिनों में ही थीटर शोज करके अपने करियर की शुरुवात की जिसके बाद टीवी शोज में काफी ओडिशन देने के बाद साल 1988 में सोनी टीवी के शोज CID में इंस्पेक्टर फ्रेडरिक्स का किरदार निभाने को माका मिला और इस तरह इस शोज के साथ इन्होंने अपने करियर की शुरुवात की इन्होंने इस किरदार को साल 1988 से साल 2018 तक निभाया था और अपने इस कॉमिक किरदार को निभा कर लोगु का खूब दिल जीता इस शो के बाद ये CID जैसे ही शो दंगल चानल के शो CIF से कॉंस्टेबल शंभूत पावडे का किरदार निभाते हुए नजर आये थे वहीं आपको बता दे किस शो के साथ साथ इन्होंने मेला सरफरोश और ऑफिसर जैसी फिल्मों में भी सपोर्टिंग रोल निभाए हैं पर आज भी ये CID के ऑफिसर फ्रेडी के नाम से काफी मशूर हैं लेकिन अगर बात करें इस दमदार अभिनेता के रियल लाइफ पतनी की तो इनकी पतनी का नाम नैना है जो की एक हाउस वाइफ है और लाइम लाइट से दूर रहती हैं साथ ही आपको बता दे इस शादी से इनके दो बच्चे हैं एक बेटा और एक बेटी आपकी जानकारी के लिए बता दे कि इन्होंने नैना से काफी साल पहले अरेंज मारिज की थी आपको बता दे शादी से पहले ये एक दूसरे को बिल्कुल भी नहीं जानते थे पर जैसे जैसे समय बीथता गया वैसे इनकी नजदी क्या बढ़ती गए और आज इन दोनों की श्यादी को लगभग बहुत साल हो चुके हैं और इन दोनों का रिष्टा काफी रोमांटिक है वेल तो आपको फ्रेडी का ये चोटा सा परिवार कैसा लगा? आप हमें अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही टीवी इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही मसालेदार खबरों को जानने के लिए हमारे चानल को लाइक और शियर करना बिलकुल न भूले और साथ ही अमाम दमदार मसेदार बॉलिवुट की खबरों को जानने के लिए हमारे चानल को अभी के अभी सब्सक्राइब करें